नमस्कार, मैं सतीश मेहरा। साथियों, देश में 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जा रहा था। देश की संसद व राज्यों की विधानसभाओं से लेकर सरकारी कार्यालयों और शिक्षण संस्थाओं तथा सरकारी कार्यालयों की छोटी से छोटी इकाइयों के कार्यालयों में भी भारतीय संविधान की प्रस्तावना पढ़ी गई और शपथ ली गई। वहीं इसी पवित्र दिन के अवसर पर हरियाणा में रेवाड़ी जिला के गांव में अनुसूचित जाति के दसवीं कक्षा के नाबालिग की छात्र की बुरी तरह पिटाई की गई। इतना ही नहीं, पिटाई करने वाले युवकों ने दबंगता दिखाते हुए पिटाई का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल भी कर दिया। छात्र के पिता की शिकायत पर पुलिस ने चार युवकों पर एससी एसटी अत्याचार के अधिनियम समेत विभिन्न धाराओं में केस दर्ज किया है। पीड़ित लड़के के अनुसार वह दोस्तों के पास किताब लेने गया था। रास्ते में कुछ युवक जबरन उसे चौपाल के भीतर ले गए और अमानवीय व्यवहार कर प्रताड़ित करने लगे। इसके बाद पिता की शिकायत पर 26 नवंबर यानी संविधान दिवस के दिन रिपोर्ट दर्ज की गई। आपको बता दें, प्रदेश में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से संबंधित अत्याचार के मामलों में निरंतर वृद्धि हुई है, जो कि बेहद चिंता का विषय है। राज्य सरकार की एक रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जाति अत्याचार से संबंधित मामले वर्ष 2018 में 1026, 2019 में 1121, 2020 में 1123 मामले दर्ज किए गए। इसी प्रकार से 2021 में चौदह सौ छियानवे मामले दर्ज किए गए। इन सभी मामलों में पीड़ितों की संख्या कुल दर्ज मामलों से भी अधिक है। एस सी एस टी अत्याचार मामलों में केंद्र सरकार के आंकड़ों पर नजर डाली जाए तो वर्ष 2022 में अनुसूचित जातियों के खिलाफ अत्याचार के ग्यारह हजार छह सौ छप्पन मामले और अनुसूचित जनजातियों के खिलाफ 9,735 मामले दर्ज किए गए। उल्लेखनीय है कि अनुसूचित जातियों के सतानवे पॉइंट सात प्रतिशत मामले और अनुसूचित जनजातियों के अठानवे पॉइंट इक्यानवे प्रतिशत मामले केवल तेरह राज्यों से है। इसके इतर अनुसूचित जातियों के 21 प्रतिशत मामले उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा और महाराष्ट्र से दर्ज हैं। इसी तरह से अनुसूचित जनजातियों से संबंधित मामले मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में दर्ज हैं। एससी से संबंधित लगभग 60 प्रतिशत मामलों में चार्जशीट दायर की गई है। 2022 के अंत तक के ज़्यादातर मामले अभी भी जांच के अधीन हैं। इन मामलों में दोष सिद्धि की दर 35 से 40 प्रतिशत तक है। 2022 में यह घटकर 32 प्रतिशत रह गई। यह घटती दर न्यायिक परिणामों में बेहद चिंताजनक स्थिति को दर्शाती है।
हालाँकि चौदह राज्यों के चार सौ अट्ठानवे जिलों में से केवल एक सौ चौरानवे जिलों ने अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के अत्याचारों के मुकदमों को त्वरित निपटान के लिए विशेष अदालतें स्थापित की गई हैं। चिंता की बात यह है कि देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में अत्याचारों से ग्रस्त विशिष्ट जिलों की पर्याप्त रूप से पहचान भी नहीं की गई, जबकि वहाँ सबसे अधिक अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के अत्याचार से संबंधित मामले दर्ज हैं। एस सी एस टी अत्याचार निवारण अधिनियम मामलों में केस दर्ज तब होता है जब एससी व एसटी समुदायों के लोग, लोगों को जाति सूचक शब्द से संबोधित किया जाता है या फिर ऐसे लोगों को फिजिकल असाल्ट करना या उनके साथ ऐसी हरकत करना जो ह्यूमैनिटी के खिलाफ हो। इस एक्ट के तहत दर्ज केस में अग्रिम जमानत नहीं मिलती और यह गैर जमानती अपराध है। वहीं दूसरी ओर सुप्रीम कोर्ट ने 23 अगस्त 2024 को एक फैसले में कहा कि अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों को बिना जाति का नाम लिए की गई सभी अपमानजनक और धमकाने वाली टिप्पणियां अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत अपराध नहीं होंगी। हालाँकि केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि एस सी एस टी एक्ट पर इस फैसले से कानून के प्रावधानों को कमजोर किया है। एस सी एस टी एक्ट पर इस फैसले से कानून के प्रावधान कमजोर हुए हैं। सरकार ने कोर्ट से अपने आदेश पर पुनर्विचार करने की अपील भी की है। केंद्र की तरफ से अटॉर्नी जनरल वेणुगोपाल ने कहा कि सर्वोच्च न्यायालय ने अपने फैसले से एस सी एस टी प्रावधानों को न्यायिक कानून से संशोधित किया है, जबकि कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका के अपने अधिकार होते हैं जिनका उल्लंघन नहीं किया जा सकता। इस बारे में और मजबूती से केंद्र सरकार अगर अपना पक्ष रखती है तो यह निश्चित रूप से यह कानून मूल अधिनियम का रूप लेगा, जिससे ये कानून और प्रभावी रूप से लागू हो पाएगा।